सो वेलकम बैक दोस्तों, क्या हाल चाल है? तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि रिसेंटली Xiaomi ने अपनी 11i सीरीज़ को इंडिया के अंदर लॉन्च कर दिया है और अभी आपको फाइनली Redmi की तरफ से Redmi Note 11 series का first device Redmi Note 11s वो बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाला है। एंड यहाँ पर इसकी काफ़ी सारी स्पेक्ट सामने आ चुकी है और दोस्तों Redmi Note 11 series 26 जनवरी को ग्लोबल मार्केट में लॉन्च होने वाला है। तो आज इस वाली वीडियो के अंदर Redmi Note 11s की स्पेसिफिकेशन और प्राइस के साथ इंडिया launch date के बारे में बात करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम ऐसे ही टेक वीडियो आपको फ्यूचर में दे सके।
तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो ये तो कंफर्म नहीं है कि इसमें कौन सा चिपसेट होगा, बट इसमें स्नैपड्रैगन 680 या फिर मीडियाटेक हीलियो G96 का पावरफुल 4G चिपसेट देखने को मिल सकता है। और ये लेटेस्ट बजट रेंज वाली चिपसेट है, तो इन्हीं में से एक चिपसेट देखने को मिलेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि इसमें एक 5G चिपसेट देखने को मिल जाए। एंड स्टोरेज यहाँ पर आपको 664, 6128 एंड 8128 GB तक का up to top end variant देखने को मिलने वाला है। और इस डिवाइस में आप मिड लेवल की गेम अच्छी खासी इंजॉय कर पाओगे। और ये out of the box Android 12 के साथ MIUI 13 पर रन करेगा। तो परफॉर्मेंस वाइज किलर स्मार्टफोन होने वाला है। डिस्प्ले की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आएगा, जहाँ पर डिस्प्ले का साइज 6.43 इंच का होगा। एंड यहाँ पर इस बार इसमें 90 हर्ट्ज स्मूथ रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया जाएगा। और ये एक बजट रेंज वाला स्मार्टफोन है, तो एमोलेड डिस्प्ले के बावजूद भी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन रहेगा। फ्रंट साइड में आपको एक सिंगल पंच होल जो कि टॉप सेंटर में दिया जाएगा, जिसके अंदर 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। चलिए और बात कर लेते हैं इसके रियर कैमरे के बारे में। तो यहाँ पर इसका कैमरा डिजाइन काफी हद तक की xiaomi 11i सीरीज का जैसा देखने को मिलेगा। और इसके रियर साइड में आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाला है, जहाँ पर 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा और ये पिछले वाले से काफी बड़ा अपग्रेड किया जाएगा। प्लस 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, plus 2 megapixel का macro lens and 2 megapixel का डेप्थ लेंस देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर कैमरा सेटअप काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। बाकी बैटरी और चार्जिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी और इसको चार्ज करने के लिए 33 वाट के फास्ट चार्जर का सपोर्ट दिया जाएगा। फाइनली बात कर लेते हैं इसकी लॉन्च डेट और प्राइस की। तो ये स्मार्टफोन जनवरी के एंड या फिर फरवरी के स्टार्टिंग में देखने को मिल जाएगा। और जैसे ही इसकी कोई लॉन्च डेट की इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपको अपडेट कर दूंगा। और दोस्तों इसकी बेस वेरिएंट की प्राइस अराउंड 15,000 से लेकर 17,000 के आसपास देखने को मिल सकती है। और वैसे आपको क्या लगता है ये स्मार्टफोन कब तक और किस प्राइस में देखने को मिल सकता है, कमेंट में बताइएगा ज़रूर। क्या आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हैं? इसके अलावा अगर आपका और कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं।
बस इतना ही था इस वाले वीडियो के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।